Welcome to Splendid Mom. Subscribe to our channel and hit the bell icon to get the notifications of our latest videos.
Hello mommies, welcome to Splendid Moms. Math में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज होती है, वो है tables. आप किसी भी बच्चे से पूछ लो क्या आपको tables पसंद है, तो वो कहेंगे नहीं, बट क्योंकि ये बहुत ज्यादा जरूरी होते हैं, इन्हें सीखना भी इम्पोर्टेंट होता है। हम ऐसे तैसे बच्चे को tables याद दिला देते हैं, बट टाइम टू टाइम उन्हें रिवाइज करना भी बहुत जरूरी होता है। आज हम देखेंगे एक बहुत सिंपल सी गेम जिसे हम Multiplication crossword या टेबल क्रॉसवर्ड कहते हैं, जिससे आप बच्चे को आसानी से वेरी इजीली tables revise करवा सकती हैं। डेली आप इस तरह की क्रॉसवर्ड उन्हें बना के दीजिए। ये फिल करने के लिए बच्चे को दो या तीन मिनट ही लगेंगे। ये आप तब करिए जब बच्चे को कोई फेवरेट एक्टिविटी करनी होती है, जैसे कि अगर उसे बाहर जाकर खेलना है या आ, कोई कलरिंग बुक उसे चाहिए जो वो आपसे पूछ रहा है, तो आप इस तरह की सिंपल सी एक्टिविटी पेपर पे बना के दीजिए, क्रॉसवर्ड बना के दीजिए और उसे फिल करने के लिए कहिए। इससे क्या होता है ना, जो रैंडम टेबल के जो रैंडम लाइंस होते हैं बीच में, जैसे seven into nine, five into nine is equal to forty five, orally अगर आप पूछेंगे ना तो बच्चा आनाकानी करेगा आंसर देने के लिए, बट अगर आप पेपर पे इस तरह की स्मॉल स्मॉल पजल या क्रॉसवर्ड बना के देंगे तो वो आसानी से कर लेगा। सो, ये क्रॉसवर्ड सॉल्व कैसे करनी है, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिखा है, जो एम्प्टी बॉक्सेस है इसको बच्चे को फिल करना है। Seven into nine is equal to sixty three, इस तरह से उसे आंसर फिल करना होता है। Again nine into nine is equal to eighty one, one into nine is equal to nine. So table two से लेकर टेबल नाइन तक सारी इसमें कवर हो रही है। अगर आपके बेटे को सिर्फ two table, three table, four table आता है ना, तो थ्री तीन टेबल के साथ भी आप क्रॉसवर्ड बना सकती हैं। स्मॉल छोटे छोटे क्रॉसवर्ड आप बना सकती हैं और डेली उन्हें करने के लिए दे सकती हैं। So two into what is equal to four, यानी टू टेबल में फोर कब आता है, two twos, two twos are four. इसी तरह से three into what is equal to zero, three को किस नंबर से मल्टीप्लाई करने पे जीरो आता है, that is zero. Three into zero is equal to six. तो ये पार्शियली फिल हो गया है। इसी तरह से five into three is equal to fifteen, ये भी हो गया है। Five into what is equal to forty five, जो एम्प्टी स्पेस है, तो फाइव टेबल में फोर्टी फाइव कब आता है, इसे बच्चे को याद करना होगा। फाइव नाइन्स are forty five, इस तरह से। अगेन थ्री टेबल में नाइन कब आता है, three threes, three threes are nine. Again four into six, four six are four six, इसका आंसर क्या होता है, ट्वेंटी फोर। इस तरह से। सो, ये फिल करने के लिए कितना टाइम लगा, सिर्फ दो मिनट, दो मिनट से भी कम अगर आपका बच्चा tables में बहुत माहिर है। इसी तरह से एक बड़ा पजल आप यहाँ देख सकती हैं। इसी तरह आप बड़े भी बना सकती हैं, छोटे भी बना सकती हैं। स्टार्ट छोटे से करिए हमेशा, ताकि बच्चा डरे नहीं पजल्स को देख के, और उन्हें पहले एक सैंपल करके बता दीजिए ताकि वो आसानी से कर ले।
सो, आइए हम इसे फिल करते हैं। Two twos are four, four fours are sixteen. Again two table में सिक्स कब आता है? Two into what is equal to six, sorry twelve, it is six. इसी तरह से four into what is equal to twenty eight, it is seven. Seven into three is equal to twenty one. Three into what is equal to twelve, it's four. Two into nine is equal to two nines are eighteen. इसी तरह से four into nine, four nines are thirty six. आप यहाँ देख रही हैं is equal to यहाँ है three into what is equal to eighteen, six. Again three threes are nine, four nines are thirty six again, and three into what is equal to fifteen, it's five. Five into what is equal to twenty, it's four. Four table में फोर दोबारा कब आता है? Four ones are four. इस तरह से ये सिंपल है, टाइम भी बहुत कम लेता है, बट रिवीजन कराने में बहुत अच्छा है ये क्रॉसवर्ड। इस तरह के क्रॉसवर्ड्स बहुत हेल्पफुल रहेंगे आपको। आइए देखते हैं आप क्रॉसवर्ड बना कैसे सकते हैं। सो क्रॉसवर्ड प्रिपेयर करने के लिए आपको भी टेबल नॉलेज होना जरूरी है। आप क्या करिए, एक पेपर या स्लेट इस तरह की लीजिए और पहले अपना क्रॉसवर्ड बना लीजिए। जैसे कि two into five is equal to ten. Okay, again five into अगर मैं यहाँ थ्री दूँ तो आंसर होगा फिफ्टीन। फिर मैं क्या कर सकती हूँ, थ्री इंटू सेवन यहाँ लिख सकती हूँ, इसका आंसर है ट्वेंटी वन। सेवन को मैं एक्सटेंड करूंगी, seven into five is equal to thirty five. Okay, और क्या कर सकते, हाँ यहाँ पर हम फाइव इंटू थ्री भी दे सकते हैं, is equal to how much, but ये रिपीट हो रहा है तो मैं इसको अवॉइड करूंगी। ओके, और क्या कर सकते हैं हम यहाँ पे फाइव इंटू सिक्स मैं यहाँ दूंगी is equal to thirty. Okay, इस तरह से। सो, ये सिंपल सी क्रॉसवर्ड है। आपको क्या करना है, कुछ आंसर्स इसमें मिटानी है। जैसे कि मैंने यहाँ पे टेन मिटा दिया है, और क्या मैं सेवन मिटा सकती हूँ यहाँ पर, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन में मिटा सकती हूँ, जिसका आंसर बच्चे को खुद लिखना है। एंड uh, और क्या करेंगे हम, यहाँ थ्री बच्चा जब सेवन लिख देगा तो सेवन इंटू फाइव वो थर्टी फाइव यहाँ लिख सकता है। ओके, और uh, मैं I think seven into five equal to thirty five, मैं सिक्स भी यहाँ पे रब कर सकती हूँ। सो, ये है एम्प्टी बॉक्सेस जिसे बच्चे को फिल करनी है। ओके, हम्म इस क्रॉसवर्ड को आप पेपर पे लिख लीजिए, मैं आपको लिख के बताती हूँ। Two into five is equal to something and five into three is equal to, ये बॉक्स बच्चे को फिल करना होगा। Three into what is equal to twenty one and this number जो यहाँ आता है उसका इंटू फाइव बच्चे को करके आंसर यहाँ लिखना है। Then five into what is equal to thirty. So ये सिंपल सा क्रॉसवर्ड है, आप बस बॉक्सेस बना दीजिए। सो, ये बन गया हमारा क्रॉसवर्ड। आप इसे और एक्सटेंड भी कर सकती हैं, इस तरह के बड़े बड़े क्रॉसवर्ड्स बना सकती हैं। यहाँ मैंने इंक्लूड किया है two table, three table, five table. So जो बच्चों को वन टू फाइव टेबल्स आते हैं ना, उनको सिर्फ वन टू फाइव टेबल्स आप इंक्लूड करिए। इसी तरह से आप इंक्रीज कर सकती हैं जैसे जैसे वो टेबल सीखता है। बड़े बड़े क्रॉसवर्ड्स बना के दे सकती हैं उसे सॉल्व करने के लिए। सॉल्व करने में ज्यादा टाइम नहीं लगेगा, आपका टाइम ज्यादा जाएगा इन बॉक्सेस को प्रिपेयर करने में, बट हमारा गोल है बच्चे को रिवाइज करवाना, जिससे ये बहुत आसान रहेगा। सो मॉमीज, ये था simple yet very effective method of revising tables. बच्चों को टेबल्स रिवाइज करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। आपको ये वीडियो कैसे लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। ऑल्सो कमेंट्स में बताइए कि आप टेबल्स बच्चों को कैसे पढ़ाती हैं, कैसे रिवाइज करवाती हैं। मुझे भी अच्छा लगेगा आपके आइडियाज सुनकर। सो मॉमीज, अगर वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Happy parenting from Splendid Moms.
Happy parenting from Splendid Moms. Give us a thumbs up if you like the video, subscribe to our channel and hit the bell icon to get the notifications of our latest videos.